लग रहे हैं आपको कोई कोशिश की जारी है दुनिया में किसी और कंट्री की तरफ से के इस जगड़े को इस वार को रोका जा सके जी बिल्कुल मैं तो पूरा श्योर हूं कि एक जो बैक ऑफिस बातचीत होती है वो बैकडोरी डिप्लोमेसी वो चल रही होगी दुनिया में दो फार हो गया है असल में एकड़म क्लियर कट डिविजिन ने जो पहले थोड़ी बहुत पॉलिटिकली करेक्ट होने की बात हुआ करती थी वो खतम हो गई है इस बार वेस्ट ने साफ साफ कह दिया कि नहीं हम इसराइल के साथ कड़े होंगे पैलेस्टाइन के साथ जो सूपर पावर खड़ी भी है जैसे आपका रशिया हो गया या चाइना हो गया मगर उनका यह नहीं है कि जो पैलेस्टाइन नहीं किया वो ठीक किया और हमास टेरिस्ट ने और्गनाइजेशन नहीं है वो मतलब वो यह नहीं कहरें कि इस्राइल एक एक टैक है लीजिए अग्रेशर स्टेट है या इस्राइल ने कोई इंटरनाशनल लॉग वालेशन किया है सब लोग कहरें कि नहीं भाई उनके पास राइट तूर सेल डिफेंस है उन्हें अपने आपको बचाना होगा तो वो जो कर होने वाले और दस-पास सालों में पांदर सालों में अगर यह इस्लामिक वर्ल्ड का कॉंसेप्ट नहीं खतम हुआ तो आप यह दुनिया हो जाएगी यूमन वर्ल्ड वर्सेज इस्लामिक वर्ल्ड चूंकि सारी दुनिया यूमैनिटी की और चली चाह चुकी है वह मानव माज वर्सेज इसलामिक समाज, यहिसलामिक समाज को सोचना है कि वह कहां जाना चाहते हैं भी हमाज के जो लीडर यह जो कोई पलेस्टाइन के जो जो कोई धर्म गुरू थे इसलामिक स्कॉलर उननों ने का गाकि इस राय तो हमारा पहला है उसके अब आद दुनिया पे हम करना इस्लामी हकूक होंगे यह सब क्या बतलब यह कौन समान सिकता है अरे आपको मानना है आप मानो दुनिया को क्यों ले जाके देर हो भई दुनिया खुश है अपनी सिंदगी में वह बहुत आगे बढ़ गई है आप जो है दुनिया को पीछे घीच के ले जाना चाहते हो और मज़े की बात है दुनिया के जो दुनिया में एविलेबल रिसोर्सेज है जो टेक्नलोजी है उनका यूज करके आप उनको पीछे ले जाना चाहते हो तो यह साथ कैसे दिखाई दे रहे हैं आपको यह लोग इसलामिक कंट्रीज जो है या गल्फ कंट्रीज जो है वो कर दिया कि बाकी कंट्रीज भी उनको आने के लिए मना कर रहे हैं तो फिर यह साथ में तो मुद्ध कर दिखेए लिए आपको यह श्रेव एक दिखावा है या वाकुदह ए इसलामिक कंट्रीज आगे बढ़ कर और था फलस्तीन को हमास को सचमे सपोर्ट कारी Chicago स्टेटमेंट किया तक है साथ कहने से मेरा मतलब यह था कि किसी ने भी हमास को तो नहीं कहा दबेश अब्दों में भरसना की थी दिया था कि यह बहुत जादा हो गया मगर कोई हमास को टेररिजस्ट और्गनाइज़ेशन नहीं कह रहा बात यह हो रही है बाकी तो इस्लामिक वर्ड में कोई यूनिटी नहीं है वो एक देखे एक एक एरबिक जिसे कह लिजे कल्चिरल सुपरियलिजम को रिलीजिस का घार पहना दिया गया है और वो वो करना चाहते हैं वो दुनिया पे अरबी कल्चर ठोपना चाहते हैं इन जिसको जो मानना है माने लेकिन वो क्यों आपकी भाशा को माने वो क्यों आपके लोकल लॉस को दुनिया का लॉस बनाना चाहरे हो जो भी लॉस आप लगाते हो वो सारे में west से लड़ने जा रहा है यह नहीं है that's impossible कोई लड़ने नहीं जा रहा क्योंकि जो लड़ने के लिए तैयार खड़ा है वो इरान वो भी is division साफ बढ़ी अपिका छैनल पर देख रहा था कि अफगानिस्तान ने मना कर दिया कि हम आपका help नहीं लेंगे पैले खुद्तों एक हो जाओ फिर दुनिया को एक जाू Came हम उनके साथ नहीं है हाँ वेस्ट के साथ बागी दुनिया थी वह खड़ी हो गई है किसी ने condemn अभी तक नहीं किया इस्राइल कोई United Nation में resolution नहीं sponsor आया कि इस्राइल को ban करो कोई अभी तक इस तरीके की activity नहीं हुई कि Security Council का restriction लगाया जाए Chapter 7 में इस्राइल के उपर for the violation of 2 clause 4 of the UN Charter यानि कि use of force या किसी के विलिए कोई नहीं हुआ UN is all keeping quiet यानि कि अपने पैर रगने अगर इतना ही है तुम साओदी अरभिया कह देता उससे रशिया से या चाइना से कह देता जी आपको मेरी आवाज आ रही है बिल्कुल सही आपका जी सर बीच में फ्रीज हुआ था थोड़ी सी दिर के लिए आपका अमेरिकल इंटरनेट नहीं ठीक है सर बिल्कुल आपकी बात समझ रही हूँ लेकिन बात सर ये के चाहे जंग कहीं भी हो और किसी भी कंट्री के बीच में लड़ी जा रही हो सब जितनी बाकी कंट्रीज उनको पर भी सर आपकी ख्याल से कुछ ना कुछ असर पड़ेगा क्योंकि इससे पहले भी युक्राइन और रेशियन वार को अभी तक लोग भुगत रहे हैं और जब जब भी जंग हुई है चाहे वो अफ़गानिस्तान की ही साही जो अमेरिका ने यहां पर लड़ी लेकिन उसका असर तो पूरी दुनिया में पड़ा तो अगर यह जंग भी यहां नहीं रुकी और किसी जगह से अगर इस्राइल ने जो है वो नुक्लियर वैपन इस्तेमाल कर लिए जिसके लिए बहुत शक्षुबाद जाहिर किया जा रहा है कि हो सक फ्रंट नहीं खोला नुक्लियर विपन तो तब आता है जब आप देखते हो कि हमारे पास कोई साधन नहीं है और आप मैं तो बर्बाद होने वाला हूँ तो दूसरे को भी बर्बाद कर दो नुक्लियर विपन या तो फर्स्ट रिजार्ट होगा या तो लास्ट रिजार्ट होगा नुक्लियर विपन कभी भी आपका जो है कर्मेंशनल वार का रिजार्ट हो वो लोगों को बुला देंगे वापस अभी नहीं गाजा तो complete Palestine control में यह प्लेस्टाइन की problem है यह जो पागलपन है ना एक ही हमारे चुकि आप तर्क है नहीं एक ही option है कि या तो लड़ो या तो लड़ो या तो लड़ो हमें से हो जाओ या लड़ो हमसे में इसके अलावा कोई माइंडसेट ही नहीं है और मेरे मेरे करवी दोस्ते बाची तो रही थी तो वह बता रहा था कि यह तो हम 200 साल तक रड़ेंगे यह भी है कि वह और रही कंसिलियेशन या किसी और से वह जो क्या नाम है किसी और को एक्सेप्ट करने की भी इबलिटी नहीं है सब गलते आमीं सही है यह जो एक पॉब्लम है एरभिक वार्ट के साथ जो की अ दिकें बार्बरीजम और सिवलाइशन में क्या अंतर होता है सब भे समाज और सकते आम आप किसी को करता हैं यहां बार्बर समाज होता है जो समाज होता है वो इंगेज करता है डायलॉग में बात्चीथ में, डिपलॉमसी में, एक दूसरे को समझने का प्रयास करता है, एक अкіम होते हैं, अग्जार को सब्सक्राइब प्रॉब्लम यह नोट रेडी टू अकुमडेट एनी अधर व्यूपॉंट आप देख ले जो पूरी दुनिया में जो इसलामिक स्टेट है वो सिर्फ और सिर्फ अरबिक मुल्क है और को इसलामिक मुल्क निये पाकिस्तान और अफगानिस्तान को छोड़के वाकि सारे से क्यों आज मैंने अपने जी में द्रजाकस्तान गेक प्रॉफेसर हैं को बराएं सथ काह से अधरह यह दुनिया में किसी को अपनी अलावाज जगह नहीं देना चाहता है अब वो दिने दिने कुछ खोलने की कोशिश करते हैं तो यह पैलिस्टाइन और हमास जैसे लोग यह अरकत कर देते हैं आप बताइए अगर आपकी लडाई है भी क्या यूरोपियंस की जमीन नहीं गई है तुर्की यूरोप की जमीन पर बना हुआ है इंडिया की जमीन नही करें पुजा किया करते ते और दूसरे देवी देवताव के पुजा किया करते ते यह हिंदू की जमीन वहाँ पर तो नहीं कोई सब्सक्राइब कर लिया ना कौन कह रहा है कूं पाकिस्तान को बर्बाद कर देंगे हम इनको आदेंगा सब करें ठीक है ठीक आप बदले चलो अगर आप न थोड़ा सा दिमाग लगाएंगी तो यह जो आज वर्ल्ड रिलिजन बना हुआ है न यह वर्ल्ड रिलिजन नहीं था अगर आप अब्रहेम का जो प्रॉफेट अब्रहेम से उनका भी आप वो पढ़ ले क्या नाम है जो गॉस्पल है उसमें उनको यह कहा गया ह भगवान के द्वारा यह जो है हमने तुम्हारे बच्चों को दिया है तो यह जो यह जो अब्रहेमित फेट का भगवान है बैसिकली कुल दे होता थे जिसको इन्होंने यह आप चाहते है कि वह दुनिया का भगवान बन जा है वह दिकत यह अगर आप जाके कुछ नहीं त आप लिए लगां गुदी में वत लगवान बन पुदी चाहते हैं चाहते हैं अगर जो इंह बन बन टुम्हारे ही जो होने वाले बच्चों का यह मैं जमीन देता हूं जिसको आप तलस्टाइन कह रहे हैं और मैं तुमसे उत्पन हुए सारे जो बच्चीं है बनाने की कोशिच की जा रही है अगर यह अपने देवता में खुश रहे है तो कोई दिकत नी है आपको आपका पसेंगा अपसमें खुच रहे है तो नहीं बिलकुल आप सही कहरें लेकिन यहां पे लोग जिस तरह से एक एक इनने में जी शुरू करें शरी मैं आप से यही कह रही थी के साओधी अपने भी एक कुछ टाइम पहले अनॉंस किया था साथ इसराइल के साथ भी अपने ठीक करने और बात्चीत के लिए तैयार थे, मह्मथ Bin Sulmant ने ये भी एक इंटरविवे उम्हे बात की थी, बहुतसे लोग ये भी कहते हैं के हमास का टाक है , वो साउजिया इडी करते हुए, है तो कि आप इससे एगरी करते हैं कौन किस से लड़ा है मनोधीजम मनोधीजम से लड़ा है बिना मुसिया के बिना हजरत मूसा के حजरत मुं 가지고 मैं नहीं पॉसिबल हैं ढूनों कि लूइकystem कर के कुफार से लड़ा है मनोधीज्म को مैंफीजम बर्दास करने को नहीं तेयार है एक कुदा को मानने वाले एक कुदा को मानने वाले को बर्दा तीयाब निए दोगो करेंद दुसरे को बिटाके रहेंगे तो यह मुनो की पॉल्बलम में न कौन किस तरड अभी है जहां तक बात है और सब्सक्राइब अधिकि जब तक यह अपने आपको secularize नहीं करेंगे को एक format नहीं कि उसने जो लोग जो लिटरलिस्ट है जो fundamentalist है fundamental का मतलब जो basic कुरान को apply करना चाहते हैं उनका बात सच है कि वो दुनिया को लेड़ाना चाहते हैं दुनिया पेचाना चाहते हैं वो तो पॉइंट यह है कि आप समाज के साथ चले कि दुनिया में हर चेगा यह problem होगी कि लोग वहां पर करेंगे आप Arabic कल्चर को के नाम पर दुनिया का दुनिया का religion बनाने पर तुले हुए हो नहीं हो सकता है ऐसा तो पॉइंट है कि अब यह जो दो तीन लीडर है मोहमद सल्मान और दकाओन थPER Conrad के लोग जो अच्छे लोग है मैं इनका बहुत समान करता हूं मगर इनकी दिकत यह है कि यह यह जिल लोगों से गिरे वोए है वो बड़े ही और इग्रेसिव लोग Merci नहीं यह तो-प्रोग्रेसिव हो गया है क्उनकि समाज को इन्हों इतना close करके रखा UA तो फिर भी दुनिया में इदर उदर के लोग आते हैं तो देखता है point यह है कि आप अगर समाज को नहीं खोलेंगे तो राजा के खुलने से कुछ नहीं होगा राजा बहुत बड़े दिमाग का भी हो लेकिन समाज नहीं हो तो राजा कुछ नहीं कर पाएगा the islamic world needs awakening the islamic world needs to be human world the islamic world needs to be रिने साव उनको पुनर जागरन करना होगा आपको religion को ही छोड़ने को नहीं कह रहा है मगर religion को spiritual content बनाईए religion को political content मत बनाईए आप कहरें कि हम दुनिया पर अपना religion को ले जाएंगे और दुनिया के सारे लिगों का अपने अंदर सब्दियू करेंगे वह हमारे नीचे रहेंगे यह पॉलिटिक्स है या यह religion है यह तो पॉलिटिकल बात होई ना religion का मतलब होता है कि मेरे दिमाग में कुछ प्रॉब्लम है मैं बहुत परिशान हो मुझे चीजे नहीं मिलनी तो मैं भगवान की अल्ला की चरण में जाके मंदीव में मस्जीद में आप कह रहे हो मैं तुम्हारी यह करना चाहता हूं यह है लेकिन अगर आप पॉलिटिकल टूल को कह रहे हो कि नहीं मेरा काम तो यह क है कि आपको ना थियोरी में जाना पड़ेगा सतही बाते करने से ट्रंजैक्शनल बाते करने से प्रॉब्लम नहीं चीख होंगी तो बात है ना सर यह जितने यह मुल्ला माफिया हमारियां बैठे हैं और वाकी जगह पर जो यह चूरन रिलिजन का बेच रहे हैं इनकी तो स पर दुकाने इसी से चलती हैं इन्हें कौन रोकेगा यह तो बहुत स्ट्रॉंग हो गए हैं पिछले 40-50 साल में जो यह यहां पर पाकिस्तान में भी यही कहा जाता है कि बुट्टो के जमाने में ऐसा नहीं था लेकिन जावलक्याने के बाद से और बुट्टो के जाने के क पता है अपना कॉंसिटूशन पढ़ने को देडीजिए वह का इस्टूशन मुला माफिया यह जो यह नहीं करेगा है आपका Leadership कotion कह स्को नहीं करता और उबदा20 के दौर दार्री कान्सिल कौ भी धिर्यों करेगी अगर वह कहे बनेगा अगर वो कह दिये कि यह लौ नहीं है तो लौ भी नहीं बनेगा तो कौन स्ट्रॉंग है पावर किसके पास है मैं लौ बनाने वाला हूं मेरे पास यह पावर होती कि मैं आपका पावर ले लू उल्टा आपके पास यह पावर है कि मेरी पावर ले लो तो यह समाजिक निर्मार्ण जिस समाज में जो बीज आप डाल रही है वो बीज से यही फल पौदा निकलेगा और आप दिक्कत यह है कि फल में देख रही है कि यह फल में प्रॉब्लम है फलों में प्रॉब्लम नहीं है बीज में धांकिये आप बिलकुल ऐसा ही है लेकिन जार उमीद करते ह कुछ ना कुछ बेतर हो जाए इस्लामिक वर्ल्ड के लिए भी यह लोग भी कुछ समझदार हो जाए और यह सब कुछ करना छोड़ दे और बाकी जो चल रही है इस्राइल और फलस्तीन के बीच में उधर भी अमन हो जाए और कोई ना कोई कि ऐसा सलूशन उसका निकला है जिसे हम दुबारा यह नुकसान होते वे इंसानी जानों का ना देखे थैंक्यू सो मैं से अपना जॉइन किया जी जी मैं बस यह कहूंगा सलूशन तभी होगी जब जैसे मैं एक बार फकर भाई के शो में था तो एक महिला थी हूं बोले दिल के साथ तो जो जो उस वार ऑन टेरर का जो पोस्टर वोई था उसको अपने घर में रखे में तो पॉइंट है कि यह जो डुपली सिटी है ना यह तब तक नहीं जाएगी आर्जू आपको यह समझना पड़ेगा जब तक आप राज आपके चीफ जस्टिस साहब का बयान आ साथ में और मौलवी साहब में और मुफ्ति साहब में क्या अंतर है कोई आंतर नहीं है काजी साथ कर नाम का नाम काजी एक कानाम चीफ जस्टिस साहब है तो आप मैं मैं वहीं कहूंगा आर्जू जी कि एक ही तरीका है गो टू दा पाथ आफ वेस्ट आपके आप जॉन लॉक पैदा होने के जरू होते हैं आपके आपे लोग क्या कह रहे हैं वो हमारे में कमिया बता रहे हैं अपनी कमी बताने से पहले चार गाली हमको सुनाएंग हो रहा है इंडुत्वा बड़ा खड़िया है अब हम अपने पहाते हैं अरे बढ़ तो लो तो यह दिक्कत कि जो आपने accept किया उसके लिए उस त्यूरी के जैसे दो तरह के पेल होते हैं एक वह पैड़ होता है जो अपना जल खुद से बनाता है और वत्विश बन जाता है कुछ ऐसे पेड़ होते हैं वो अपनी उनकी कोई वो निया उनको दूसरे का सहारा चाहिए बनने के लिए तो आपकी जो त्यूरी है वो सेल सस्टेनेबल त्यूरी निया उसमें पहले हमको विलें दिखाना है आपको और उसके बाद आपको फूरी में जाकर थोड़ी बहुत क्योंकि इंटरनेट पर मौजूद है वहां जाकर पढ़ने मैंने खुद भी बढ़ा है मुझे मेरे दोस्तों ने बताया था तो मैंने वहां गूगल करके और वह पूरी डिटेल्स पढ़ी है और मनों मुझे समझाया भी और मैंने उसको पढ़ा भी तो कोई हरज नहीं है अगर वह पढ़के और समझ के फिर उसके बाद बात करें लेकर अनपर्टनेटल यहां पर ऐसा होता नहीं है लग कुछ भी सीखने को तरह नहीं है लिए कि अगर आप मुसल्मान है तो क्या आप हिंदू के साथ रह सकते हैं क्या कुफार के साथ रह सकते हैं तो पहले नहीं को त्याग दो आपको इतन ही कहा जा रहा है रिलीजन में से पॉलिटिक्स को द्यागो जो भारत की दूटा भारत नहीं तूटा भारत जुड़ा रहा भारत की थीयों के लोगो ने तो तलवार बना वह एक साथ नहीं रह पाते लेकिन भारत की यह जंडे के नीचे तीस स्टेट जो मुक्तलिफ जवाने बोलते हैं मुक्तलिफ उनकी रहने का तरीका है मुक्तलिफ इसकी इन टोने लेकिन वो अपने आपको इंडियन कहते है डिस्पाइट यह कि 700 साल से इस थीरी के उपर अटैक किया गया दुनिया की सबसे स्ट्रॉंग सिबिंट अगर कोई है तो वो थीरी ऑफ इंडियननिस है वो थीरी ऑफ वेदि के जस्ट एग्जिस्टनस है वो थीरी ऑफ इंडियन सिवलिजेशन है जिसको कोई तोड नहीं पाया आप उटू को आपने अपने भाषा बनाई उड और नहीं खिया हमारे हां हिंदी को लेकर गालिया पढ़ती आइं लेकिन बंगाली भी हिंडी बोलते हैं तामिल भी पीस बोहते हो फों dwellे और धुरु तो स्रूरु तो मेंट्षयरلة of को आपने लेंग्वेज आफस्प्लाम बना दिया वह लैंग्वेज आफ इस लाम तो लेंग्वेज आ इंडिया तो यहिंदू को एनिको या संस्कित को बना लोग्स्सक्राइब कर लिये ऐसा कि नहीं होता है डिस्पूट होता है लोग क्ए हंदी तो कुछ치가 लेकिन करना है मिंडियोग अरे कर दर लिकिवारत की जहां पर बैटके लोग दूस्रे को यह कहते हैं आप यहां पुछी है जो लोगाय थे 47 के बाद-क्रेश्चन के बाद यहां पर आएं ऻ्यां जैसे के मैं हूँ, मैं किसी से या पंजाब सेक्टर में या पंजाब प्रौइंस में किसी से बात करूँ, तो वो मुझे सबसे पहला सवाल यह करते हैं, क्या हिंदूस्तानी हो, क्योंकि वो जो एकसेंट है मेरी, उसकी वज़ा से वो मुझे खट कर के पकड़ लेते हैं कि यह किनां कोई अर्दू स्पीकिंग है या यह इंडिया से आएं अभी तक वहां से जो भारत से लोग आई थे महाजिर कहलाते हैं अभी तक उनको हिंदुस्तानी कहा जाता है और पूछते लोग बकायते हैं पूछते अभी भी मुझसे पूछते हैं यह कि मैं आपको के पुरानी बात बता रही हूं आज कल भी पूछते हैं अगर कोई फर्स टाइम मुझसे मिलेगा और उसकी जुबान पंजाबी सिंदी या कोई दूसरी लेंग्विज होगी वो मेरी उर्दू या मेरी हिंदी सुनके यह पूछेगा कि क्या आप हिंदुस्ता अगर यार तक शिला की धरती पे हिंदुस्तान नहीं होगा बगवान राम के शहर लाहूर में इंदुस्तान नहीं होगा तो फिर हिंदुस्तान कहां होगा कराची सिंद में पंजाब सिंद गुजरात मराथा दाविड उतकल बंगा तो यार यह तो इसलिए कि हमारा रिलीजिन नहीं सोचें चरह सारे जैनियत का अंदाजा लगाए कि मैंने अपना नाम उर्दू में भी लिखा है इंग्लीश में भी लिखा है हिंदी में भी लिख का है इसको मोलो मेरी एंडिया चली जाए तो मैंने का भई मुझे कई यॉरॉप में भी लिख पर तो अपनी हिंदी और संस्क्रित और बेंगॉली और तामिर और तेल्गू से नफरत करना जरूरी है यह क्यों है यह कह रहा है कि तुम्हें भाशा से नफरत करो यह कौन सा म मैं वर्दू मेरी भी मुझे और अरभी से हैर छूप्सूरत सीफान एंसनों की साथे JIMांता हूं इसराहां जहूता है जतने मुझे फरेंड् beasts घूते मों उसक्राइए है इंदे divergence Called proc pra pra 2016 फैंट और मेरे प्रीज्वे को घृствен के लिखेता था क्रूए अर्जवूग्09 धान वहां से आये तो मेरे घर में तो सार 60% हिंदी वर्ड यूस होते थे इसी वज़ा से जब मैं इंडियन टीवी पर गई थी फर्स टाइम शो करने तो वहां पर बाकी पैनल्स की तरह मुझे उनके कुश्चन्स या को समझने में मुश्किल नहीं होती थी जो के लिए लेकिन ये चीफ भारत के होम मिनिस्टर साब मैच देखने आये हैं यह अच्छा होगे आप लोग जीतने लगे ना इसलिए लेकिन आपको यही बतारी थी इसलिए मुझे हिंदी तो घर में बोली जाती है मुझे कोई टेंशन नहीं होती समझने में लेकिन बारहल हमारे लोगों को अच्छा है मैं इनके हाथ जोड़ाओं आप अता तुर्क से सीखो जब अटबन अंपायर गिर गया तो अता तुर्क ने कहा कि चुकि हम यूरोप की धर्ती पे रहते हैं हम यूरोपियन भाशा को एक्सेप्ट करेंगे उसने तुर्की लिखने के लिए जो जबान यूज क कि यूर्बने